accounting equation का फर्स्ट पार्ट मैंने करा दिया, मेरा playlist में है। तो क्या पढ़ाए थे फर्स्ट पार्ट में, वापस रिकॉल कर लेना बार बार। accounting equation कैसे बनता है, assets is equal to capital plus liability. Business में ना कुछ असेट्स होता है जो ऑलरेडी समझा दिया, machinery, furniture, stock, debtor, cash, है ना। जैसा अपना पर्सनल लाइफ में अपना असेट रहता है, घर है, गाड़ी है, बंगला है, कार है, तो वो आपका असेट्स है। मोबाइल है, आईफोन है, तो आपका असेट्स है। ऐसी कुछ लाइबिलिटी भी होता है। तो assets is equal to capital plus liability already समझा दिया। बस कोई भी प्रॉब्लम करने से पहले ये तीन बातें ध्यान देना। हर ट्रांजेक्शन के दो एस्पेक्ट होंगे। कितना एस्पेक्ट? दो एस्पेक्ट होंगे। हाँ, उसमें से दो एस्पेक्ट ढूंढना उसके। और दूसरा, एक्सपेंस एंड लॉस होने से कैपिटल कम होगा, इनकम और गेन होने से कैपिटल बढ़ेगा। और हर ट्रांजेक्शन के बाद इक्वेशन टैली होना चाहिए। एक प्रॉब्लम हमने कर दिया, अभी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। ये जो क्वेश्चंस करने जा रहा हूँ ये CMA फाउंडेशन और CMA इंटर का बुक से लिया गया। अच्छा क्वेश्चन है, सीखने लायक है। पढ़ते हैं। प्रिपेयर accounting equation बनाना। ये डेट दिया, क्या सीरियल नंबर नहीं है, डेट है 1 2 4 8 12 और ये ट्रांजेक्शन है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग लिख लेंगे ट्रांजेक्शन, एक डेट कॉलम लिख लेंगे डेट, ठीक है, और एक ट्रांजेक्शन, डेट ट्रांजेक्शन, और हमारा इक्वेशन, इक्वेशन कैसा है हमारा, assets is equal to, assets is equal to liability, asset is equal to liability plus capital, ठीक है बेटा, asset is equal to liability plus capital. तो उसी के बेस पे हम लोग अभी स्टार्ट करते हैं, ध्यान देना। तो एक कॉलम हम बना लेते हैं, एक आपके लिए डेट कॉलम, डेट, बाद में ट्रांजेक्शन्स, ट्रांजेक्शन क्या है, ट्रांजेक्शन थोड़ा लिखना पड़ेगा पूरा क्वेश्चन को। फिर asset is equal to liability plus capital, ये तो हम करेंगे अभी, ठीक है बेटा, यस सर। तो ये रहा डेट और ट्रांजेक्शन और इक्वेशन। तो ओके, हर ट्रांजेक्शन के बाद मैंने बोला भूल ना जाना, हर ट्रांजेक्शन के बाद वो इक्वेशन टैली होना चाहिए, हर ट्रांजेक्शन के बाद वो इक्वेशन टैली होना चाहिए बेटा, ठीक है, यस सर। तो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो पहला, पहला ट्रांजेक्शन क्या है, फर्स्ट ट्रांजेक्शन दिखाई दे रहा है। फर्स्ट ट्रांजेक्शन बोलता है invest capital in the firm 20,000। तो डेट क्या है, पहला तारीख, एक तारीख को ट्रांजेक्शन क्या था, इन्वेस्टेड कैपिटल, तो वही लिख देंगे इन्वेस्टेड कैपिटल।
इन्वेस्टेड कैपिटल, बिजनेस में पैसा लगाना पड़ता है ना, तो इन्वेस्टेड कैपिटल ऑफ कितने का, ट्वेंटी थाउजेंड का कैपिटल लगाए हो। तो बेटा इसमें दो एस्पेक्ट क्या मैं बॉक्स बनाने की कोशिश करता हूँ। आपने बिजनेस में पैसा लगाया, इन्वेस्ट किया, मिला, आपने बिजनेस में पैसा लगाया तो एक एस्पेक्ट ये हो जाता है कैपिटल लगाया आपने, दूसरा आपने ऑफकोर्स कैश लाया ना, ट्वेंटी थाउजेंड कैश लाया, इन्वेस्ट करो तो कैश ही लाओगे ना, घर का टीवी फ्रिज वॉशिंग मशीन तो नहीं लाए होगे, तो इन्वेस्टेड कैपिटल ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, इसी में दोनों है। तो पहला बात, आपने बिजनेस में पैसा लाया, कैश आएगा, एंट्री, दो एस्पेक्ट क्या है, एक तो कैश दूसरा कैपिटल, सुन रहे हैं, यहाँ साइड में लिख देता हूँ, इसके दो एस्पेक्ट क्या होंगे, एक तो कैश और दूसरा कैपिटल, है ना, कैश और कैपिटल। कैश आया बेटा ट्वेंटी थाउजेंड, इससे कैश बढ़ जाएगा बिजनेस में, और कैपिटल आया, कैपिटल बढ़ जाएगा। कैश एसेट्स है, कैश एसेट है, तो चलो लिखते हैं। तो ये ट्रांजेक्शन होने से कैश एसेट्स का पार्ट होता है ना, तो एसेट्स कितना से बढ़ गया, ट्वेंटी थाउजेंड से एसेट्स बढ़ गया, इक्वल टू लाइबिलिटी में कोई चेंजेस नहीं हुआ बेटा, लाइबिलिटी में कोई चेंजेस नहीं हुआ, और कैपिटल, कैपिटल आया ना बेटा ट्वेंटी थाउजेंड से। हर ट्रांजेक्शन के दो एस्पेक्ट होंगे, हर ट्रांजेक्शन के दो एस्पेक्ट होंगे। फिलहाल हमारा इक्वेशन यही है, हाँ, इसीलिए टोटल नहीं किया हूँ। अब आते हैं number two, number two, number two में सेकंड ट्रांजेक्शन पढ़ो, परचेस गुड्स ऑन उधारी फ्रॉम दास एंड कंपनी बारह हज़ार, sorry purchase of goods on उधारी फ्रॉम दास एंड कंपनी से दो हज़ार का गुड्स परचेस किया, तो इसका दो एस्पेक्ट क्या होंगे, एक तो तुमने गुड्स परचेस किया, गुड्स परचेस किया, दूसरा उधारी में खरीदा, वो गुड्स तुमने उधारी में खरीदा। गुड्स बेटा असेट्स होता है, है ना, गुड्स परचेस किया तो असेट्स बढ़ जाएगा, स्टॉक बढ़ जाएगा, तो ए प्लस मतलब असेट्स बढ़ गया। दूसरा तुम्हारा लाइबिलिटी भी तो बढ़ गया, तो लाइबिलिटी, ये लाइबिलिटी बढ़ रहा है, एल मतलब लाइबिलिटी, ए मतलब असेट्स, एल मतलब लाइबिलिटी, सी मतलब कैपिटल, तीन कोड वर्ड यूज करेंगे, ए एल और सी। तो सुनो, जब गुड्स परचेस करोगे बिजनेस में गुड्स आएगा, एसेट्स बढ़ गया, लेकिन हमने उधारी में खरीदा था तो दो हज़ार मुझे देना पड़ेगा दास को, तो लाइबिलिटी बढ़ गया। तो लिखेंगे transaction purchase goods on credit, क्या लिखेंगे, purchase goods on credit, purchase goods on credit, goods on credit किससे, किससे खरीदा, फ्रॉम दास एंड कंपनी से, फ्रॉम दास एंड कंपनी से, देखो ना, फ्रॉम दास एंड कंपनी से खरीदा। तो बेटा जी आप जब गुड्स परचेस किए उसमें दो एस्पेक्ट क्या है, एक तो गुड्स आया तो गुड्स आपका असेट्स है, कितने का गुड्स परचेस किया, दो हज़ार का, तो दो हज़ार से आपका असेट्स बढ़ जाएगा, गुड्स आया ना। दूसरा लाइबिलिटी भी बढ़ गया ना, उधारी खरीदे थे तो वो लाइबिलिटी बढ़ गया दो हज़ार से, तो बेटा गुड्स जब हमने परचेस किया उधारी में दास एंड कंपनी से, तो गुड्स आया, इसीलिए एसेट्स बढ़ गया। दूसरा हमने उधारी में परचेस किया, इसीलिए हमारा लायबिलिटी बढ़ गया, कैपिटल में कोई चेंजेस नहीं हुआ। तो हमारा इक्वेशन कैसे बनेगा, इक्वेशन अभी टोटल कितना होगा, इक्वेशन का हम टोटल करते जाते हैं ये स्टेज पे, तो टोटल कितना हो जाएगा रिवाइज्ड इक्वेशन अपना, पहले का ट्वेंटी और अभी टू, ट्वेंटी टू थाउजेंड हो गया, equal to, equal to liability two thousand है, है ना, ये रिवाइज्ड इक्वेशन है, और कैपिटल कितना ट्वेंटी थाउजेंड। आप चाहिए तो मैं इसको वेलो से लिखता हूँ, सब इक्वेशन को मैं वेलो से लिखता हूँ, ठीक है। रिवाइज्ड इक्वेशन हमारा ये है। चलो थर्ड ट्रांजेक्शन पढ़ते हैं, transaction number third, transaction number third क्या बोलता है, परचेस अ प्लांट, बाउट मतलब परचेस, बाउट मतलब purchase, purchase plant for cash. जब आप प्लांट परचेस करोगे इसके दो एस्पेक्ट क्या होगा, एक तो परचेस किया प्लांट, परचेस किया तो असेट्स आया है ना, असेट्स प्लस हो जाएगा, असेट्स बढ़ गया ना, आपने प्लांट खरीदा, आपने कार खरीदा, मशीन खरीदा, फर्नीचर खरीदा, तो आपका एसेट बढ़ गया। दूसरा कैश जा रहा है ना बेटा, कैश कम हो रहा है, तो एक एसेट इंक्रीज हो रहा है और एक एसेट से डिक्रीज हो रहा है। देखो जब अपन कार खरीदते हैं, बाइक खरीदते हैं, तो कार आएगा लेकिन पैसा गया ना, तो एसेट्स एक इंक्रीज हो रहा है, एक एसेट्स डिक्रीज हो रहा है। तो इस ट्रांजेक्शन का इफेक्ट क्या होगा, लिखेंगे परचेस प्लांट फॉर कैश। क्या लिखेंगे, purchase a plant, purchase plant for cash, purchase a plant for cash. हमने कैश में प्लांट परचेस किया तो कितने का, एट थाउजेंड का प्लांट परचेस किया तो एट थाउजेंड का असेट्स आया, इसीलिए प्लस हो जाएगा। लेकिन एट थाउजेंड कैश भी तो दिया, गुड न्यूज़, ये दोनों असेट है, तो एक एसेट बढ़ रहा है, एक एसेट्स कम हो रहा है। What is the net transaction का इफेक्ट, बाकी यहाँ कुछ भी नहीं चेंजेस हुआ। तो अभी हमारा इक्वेशन क्या बनेगा बेटा जी, हमारा इक्वेशन क्या बनेगा, रिवाइज्ड इक्वेशन कितना बनेगा, पहले का ट्वेंटी टू और ये आठ हज़ार ऐड करोगे, आठ हज़ार लेस करोगे, अभी भी ट्वेंटी टू थाउजेंड ही है, equal to two thousand plus twenty thousand. समझे बेटा, अभी भी रिवाइज्ड इक्वेशन वही है। चलो आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ते हैं फोर्थ ट्रांजेक्शन। फोर्थ ट्रांजेक्शन क्या है, next transaction, fourth transaction, उसका हमने डेट शायद गलत डाल दिया, अ, डेट, अ, 124 है, ये डेट है, डेट 4, 4 तारीख को था। ये ट्रांजेक्शन क्या तारीख को था, 4 तारीख को था। चलो अगला ट्रांजेक्शन पढ़ते हैं, 8 तारीख का। 8 तारीख क्या हुआ, परचेज गुड्स फॉर कैश। बेटा दो एस्पेक्ट ढूंढना है, आप गुड्स परचेज करो तो बिजनेस में गुड्स आया तो एसेट्स बढ़ गया, ए प्लस मतलब एसेट्स बढ़ गया। दूसरा आपने कैश दिया उसको तो गुड्स परचेज करेंगे तो कैश बिजनेस से बाहर जाता है। आप एक दुकान में गए, रजिस्टर्ड परचेज किया तो रजिस्टर्ड आया और पैसा गया, तो एक एसेट्स बढ़ेगा, एक एसेट्स बढ़ेगा और एक एसेट्स कम हो जाएगा, सेम उसके जैसा जब तुमने प्लांट परचेज किया था तो परचेज गुड्स फॉर कैश लिखेंगे 4000। अगला ट्रांजेक्शन नंबर 5, नहीं उसका डेट क्या वही लिखेंगे 8 तारीख। 8 तारीख को क्या हुआ, परचेस गुड्स, क्या लिखेंगे, purchase goods, purchase goods for कितने का, cash, purchase goods for cash, कितना अमाउंट 4000 है ना, परचेज गुड्स पर 4000। तो बेटा गुड्स जब परचेज किए तो गुड्स आया, असेट्स बढ़ जाएगा, कितना 4000 से गुड्स बढ़ गया, असेट्स बढ़ गया, लेकिन 4000 तुमने कैश भी तो दिया तो 4000 माइनस हो जाएगा। What is the net effect of this adjustment, इस एडजस्टमेंट से नेट इफेक्ट क्या हुआ, सेम कुछ भी नहीं हुआ, ये ऐड होगा लेस होगा, नेट इफेक्ट नील, तो 22,000 ही रहेगा, लायबिलिटी 2,000 ही रहेगा और कैपिटल 20,000 ही रहेगा। बोलो समझा बेटा, यहाँ कोई चेंजेस नहीं हुआ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ट्रांजेक्शन की तरफ बढ़ते हैं। अगला ट्रांजेक्शन समझ में आ रहा है, फर्स्ट ट्रांजेक्शन, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, फोर्थ हो गया। अगला डेट है पढ़ो 12 तारीख को। 12 तारीख वाला इंटरेस्टिंग है, सुन लो बेटा। वो बोलता है कि सोल्ड गुड्स फॉर कैश, आपने गुड्स सोल्ड किया कैश में, कितने गुड्स था, 4000 का गुड्स था, 6000 में बेचा। अरे 4000 का गुड्स 6000 में बेचा तो 2000 का प्रॉफिट हुआ ना। तो आपने गुड्स सोल्ड किया तो गुड्स तो गया लेकिन कैश आया। आपने वो गुड्स कैश में बेचा तो 6000 रुपये कैश आया। सुन रहे हो, कैश कितना है, 6000 रुपये कैश आया, एसेट्स बढ़ गया, एसेट्स बढ़ जाएगा, लेकिन गुड्स भी तो गया बेटा जी, सोल्ड गुड्स। जब आप गुड्स सोल्ड करोगे बिजनेस से गुड्स बाहर गया तो एक एसेट्स कम हो गया। लेकिन सर गुड्स तो 4000 का था, हाँ तो 2000 जो प्रॉफिट है, 2000 का प्रॉफिट हुआ ना बेटा। 4000 का गुड्स हमने 6000 में बेचा तो 2000 का प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट होने से, अब भी मैंने बोला था प्रॉफिट होने से कैपिटल बढ़ता है, प्रॉफिट होने से कैपिटल क्या होगा, कैपिटल इंक्रीज होगा, और एक्सपेंस एंड लॉस होने से कैपिटल कम होगा। तो sold goods for cash 6000 कितना लिखेंगे। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन, रुको लाइन इंक्रीज करने दो।
ओके, तो अगला डेट क्या है, 8 तारीख के बाद 12 तारीख। 12 तारीख को ट्रांजैक्शन हुआ sold goods for cash, sold goods of, goods कितने का था, 4000 का गुड्स था, sold goods of 4000 for 6000, 4000 का गुड्स आपने 6000 का बेचा, तो कैश कितना आया, कैश कितना आया, कैश 6000 आया, बरोबर। गुड्स कितने गया, 4000 का गुड्स गया, तो कैश भी असेट्स है, गुड्स भी असेट्स है। कैश आ रहा है इसीलिए प्लस किया, गुड्स जा रहा है इसीलिए लेस किया, लेकिन 2000 का प्रॉफिट हुआ ना, तो प्रॉफिट होने से कैपिटल बढ़ता है, प्रॉफिट होने से कैपिटल बढ़ता है। तो हमारा रिवाइज्ड इक्वेशन क्या बनेगा बेटा जी, अभी सोच के बताना। वेलो वाला देखो 22,000 था, उसमें 6000 ऐड होगा, 4000 लेस होगा, तो 22 में, अ, नेट 2000 ही ऐड होगा, क्योंकि 6 और 4 लेस हो गया तो 2000 ही बढ़ेगा, तो 24,000 होगा, बरोबर। लाइबिलिटी में कोई चेंजेस नहीं हुआ तो लाइबिलिटी 2000 रहेगा और कैपिटल बढ़ गया 22,000। देखो इक्वेशन टैली हुआ ना, 22 प्लस 2 4 24, बरोबर जा रहे हो सर। चलो अगला ट्रांजेक्शन पढ़ते हैं, 12 तारीख वाला ट्रांजेक्शन समझ गया, अगला ट्रांजेक्शन पढ़ते हैं। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन क्या है, पेड टू दास। दास को हमने कैश पे किया, तो दास को कैश पे किया तो हमारा लाइबिलिटी उतना से कम हो जाएगा, लाइबिलिटी कम हो जाएगा। दास को पेमेंट किया ना, लाइबिलिटी कम हो जाएगा। दूसरा कैश गया, तो दो एस्पेक्ट क्या होगा, एक तो कैश कम हो रहा है, कैश कम हो रहा है, हाँ कैश कम हो रहा है क्योंकि पैसा दिया। दूसरा दास को पेमेंट करना था, याद करो दास से गुड्स परचेस किया तो दास को पेमेंट किया तो लाइबिलिटी भी कम हो जाएगा। दास हमारा लाइबिलिटी है, क्रेडिटर है, क्रेडिटर, हाँ क्रेडिटर लिख देता हूँ, तो कैश भी कम होएगा और क्रेडिटर भी कम होएगा। तो कैश असेट्स कम करेंगे 1000 रुपये से, तो लिखेंगे अगला ट्रांजेक्शन लिखेंगे नेक्स्ट डेट क्या लिखेंगे अभी, अ, एटीन, एटीन अगला डेट लिखेंगे बेटा 18, 18 paid to Das, paid to Das and company. Das को पेमेंट किया, कितना पेमेंट किया दास को, 1000 रुपया कैश पे किया, तो 1000 रुपया कैश पे किया तो 1000 रुपये से हमारा असेट्स कम हो जाएगा और 1000 रुपये से हमारा लायबिलिटी भी कम हो जाएगा। 1000 रुपये से असेट्स कम हो जाएगा, 1000 रुपये से लायबिलिटी कम हो जाएगा, कैपिटल में कोई चेंजेस नहीं। तो हमारा रिवाइज्ड इक्वेशन कैसा रहेगा, what is the revised equation, value वाला देखो 24 में 1000 लेस कर दो तो 23,000, लायबिलिटी 1000 रुपये से कम हो गया और कैपिटल एज इट इज होगा, ठीक है, यस सर।
अब आगे बढ़ते हैं, एटीन, अठारह तारीख वाला ट्रांजेक्शन समझ गया, एटीन वाला ट्रांजेक्शन समझ गया। अब आते हैं अगला, बीस तारीख को नहीं बाईस तारीख को रिसीव्ड फ्रॉम बैनर्जी। तो दो एस्पेक्ट क्या होगा, पैसा रिसीव होगा तो कैश बढ़ेगा, रिसीव फ्रॉम बैनर्जी वो हमारा डेटर है तो डेटर कम होएगा, डेटर कम होएगा, कैश भी एसेट्स है, डेटर भी एसेट्स है, सुन रहे हो, कैश भी एसेट है, डेटर भी एसेट है, तो दोनों एसेट्स के अंदर एडलेस करना है। तो रिसीव फ्रॉम बैनर्जी क्या तारीख, बाईस तारीख को, तो बाईस तारीख को लिखेंगे received from Banerjee, received from Banerjee. कितना मिला बैनर्जी से, receive from Banerjee how much, three hundred, receive from Banerjee three hundred, three hundred मिलने से तो कैश तीन सौ रुपये से बढ़ गया, लेकिन डेटर भी तो कम हो गया तीन सौ रुपये से, दोनों असेट है तो असेट में एडलेस करेंगे, लाइबिलिटी में कुछ नहीं हुआ, कैपिटल में कुछ नहीं हुआ, तो हमारा रिवाइज्ड इक्वेशन टैली हुआ। Yes sir, revise equation tally हुआ। ट्वेंटी थ्री में ये ऐड करोगे लेस करोगे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड ही आएगा फिर से। लाइबिलिटी एज इट इज़ हज़ार और, अ, कैपिटल एज इट इज़ ट्वेंटी टू थाउजेंड, समझे। चलो अगला ट्रांजेक्शन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन बाईस तारीख वाला ट्रांजेक्शन हो गया। बाईस तारीख के बाद अगला ट्रांजेक्शन है ट्वेंटी फाइव, सैलरी पे किया छः हज़ार रुपया, ट्वेंटी डेट क्या था बेटा, ट्वेंटी फिफ्थ को सैलरी पे किया, ट्वेंटी फिफ्थ को आपने सैलरी पेड किया, पेड सैलरी, पेड सैलरी। तो बेटा जब सैलरी पे करोगे, सैलरी कितना, छः हज़ार सैलरी पे करोगे, छः हज़ार सैलरी पे करने से आपका एक्सपेंसेस है, लेकिन पैसा तो क्या, इसका दो एस्पेक्ट क्या होगा, ध्यान देना, इधर ही लिख रहा हूँ रेड पेन से, इसका दो एस्पेक्ट क्या होगा, अगर सैलरी पे करोगे तो सैलरी हमारा खर्चा है, सैलरी हमारा एक्सपेंस है, एक्सपेंस होने से कैपिटल कम होगा, और दूसरा कैश पे किया आपने तो असेट्स कम हो रहा है, कैश एसेट से एसेट्स कम हो रहा है तो कैश भी कम हो रहा है। सैलरी क्यों कम कर रहे हो सर, सैलरी देने से एक्स-, सैलरी एक्सपेंसेस है तो कैपिटल कम हो जाएगा। ओके, तो सैलरी एक्सपेंसेस है तो हम लोग किधर एडजस्ट करेंगे, उसको कैपिटल में एडजस्ट करेंगे। तो सैलरी पे करने से कैपिटल कम होएगा और कैश पे कर रहे हैं इसीलिए कैश माइनस, तो कैपिटल छः हज़ार से कम करेंगे और असेट्स कैश असेट है तो असेट छः हज़ार से कम करेंगे, ठीक है। तो कैश कितना से कम करेंगे, छः हज़ार कैश कम हो जाएगा और कैपिटल भी कम हो जाएगा छः हज़ार से। तो what is our revised equation, revised equation हमारा क्या बनेगा, हमारा रिवाइज्ड इक्वेशन ट्वेंटी थ्री में छः हज़ार लेस कर दो, सुन रहे हो, तो आंसर आएगा सेवनटीन थाउजेंड, है ना, सेवनटीन थाउजेंड।
बोलो समझा? नेक्स्ट यहाँ पर हज़ार रुपया लाइबिलिटी हज़ार रुपया ही है और असेट्स कितने ये भी कम कर दो, twenty two minus six answer sixteen thousand. क्या इक्वेशन टैली हुआ? टैली हुआ ना, sixteen plus one seventeen, yes sir equation tally हुआ। और दो है, थोड़ा सा लाइन कम गिर रहा है, रुक जाओ, थोड़ा सा लाइन कम गिर रहा है, इतना में हो जाएगा। तो इक्वेशन बनाना बहुत ईजी है, इक्वेशन के थ्रू सॉल्व करना, सुन रहे बेटा, इक्वेशन के थ्रू सॉल्व करना इजी है, बस आपको लॉजिक समझना चाहिए। इसका दो एस्पेक्ट क्या है, दो एस्पेक्ट क्या है, एक्सपेंस होने से कैपिटल कम होता है और इनकम होने से कैपिटल बढ़ता है, ठीक है बेटा। और हर ट्रांजेक्शन के बाद वो इक्वेशन टैली होना चाहिए, हर ट्रांजेक्शन के बाद वो इक्वेशन टैली होना चाहिए, सुन रहे हैं? ओके, अभी अगला डेट पढ़ते हैं, तीस तारीख को रिसीव्ड इंटरेस्ट, अगर इंटरेस्ट मिलेगा तो कैश बढ़ेगा, रिसीव्ड इंटरेस्ट तो कैश बढ़ेगा, दूसरा इंटरेस्ट हमारा इनकम है तो इससे कैपिटल बढ़ेगा। वापिस देखो, ब्याज मिला तो ब्याज मिला, कैश तो कैश बढ़ जाएगा, ब्याज हमारा इनकम है तो इनकम होने से कैपिटल बढ़ता है तो कैश भी बढ़ेगा कैपिटल भी बढ़ेगा। तो लिखेंगे रिसीव्ड इंटरेस्ट, क्या लिखेंगे? रिसीव्ड इंटरेस्ट, रिसीव्ड इंटरेस्ट। तो बेटा इंटरेस्ट कितना मिला, इंटरेस्ट कितना मिला, एक बार अमाउंट देख लो। Received interest of five thousand, five thousand rupees interest मिला तो कैश बढ़ेगा तो कैश पाँच हज़ार से बढ़ जाएगा, लाइबिलिटी में कोई चेंजेस नहीं, कैपिटल कितना से बढ़ेगा, फाइव थाउजेंड से बढ़ेगा, क्योंकि इनकम है, क्योंकि इनकम है। What is the revised equation, revised equation हमारा कैसे बनेगा, सेवनटीन में फाइव ऐड कर दो, ठीक है, तो आंसर आएगा ट्वेंटी टू थाउजेंड, लाइबिलिटी हज़ार और सिक्सटीन में फाइव ऐड कर दो तो आंसर आएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड, तो twenty one plus one twenty two हो गया इक्वेशन। तो ये वाला तीस तारीख का ट्रांजेक्शन था, ये ट्रांजेक्शन कब का था, तीस तारीख का हो गया। एक लास्ट ट्रांजेक्शन कर लेते हैं और फिर से इक्वेशन बनाते हैं। थर्टी वन को क्या हुआ, वे पेड वेजेस तीन हज़ार, थर्टी वन को पेड वेजेस, पेड वेजेस, तो बेटा वेजेस आप पे करोगे तीन हज़ार रुपया, तो वेजेस पे कर तो कैश कम होएगा, कैश कम होएगा ना, कैश कम हो जाएगा, कैश कम हो जाएगा। दूसरा वेजेस खर्चा है, खर्चा होने से कैपिटल कम होता है तो कैश भी कम करेंगे, कैपिटल भी कम करेंगे। तो पेड वेजेस तीन हज़ार, तो कैश कितना से कम करेंगे, तीन हज़ार से कम करेंगे।
पगार दिया तो, लेकिन कैपिटल भी कम होएगा क्योंकि एक्सपेंसेस है। तो what is the final revised equation? Revised equation 22 में 3 लेस कर दो, आंसर आएगा 19,000। लायबिलिटी में कोई चेंजेस नहीं हुआ तो लायबिलिटी एज इट इज रहेगा, लायबिलिटी हमारा एज इट इज होगा कितना हज़ार, और कैपिटल 21 माइनस 3 आंसर 18,000। Problem completed. एज्यूम करता हूँ समझ में आया। फिर से अगर आप बिजनेस में पैसा लगाए हो तो कैश बढ़ेगा, कैपिटल बढ़ेगा। गुड्स परचेज किया तो गुड्स आया उधारी बढ़ेगा, है ना, गुड्स आया उधारी बढ़ेगा। तो इसको एक शॉर्टकट और तरीके से बता देता हूँ, हाँ, कि ये बॉक्स बनाने का ज़रूरत नहीं है। फिर से एक बार मैं शॉर्टकट सबको वापस लिख देता हूँ, फिर से आपको क्लिक हो। देखो अ, पहला बिजनेस में पैसा लाया, कैश बढ़ा, कैपिटल बढ़ा, कैश असेट्स है, कैपिटल असेट्स है। दूसरा परचेस गुड्स, जब गुड्स परचेस किया तो गुड्स असेट्स है ना, गुड्स आया, लेकिन बेटा लायबिलिटी भी तो बढ़ा, तो लायबिलिटी भी बढ़ गया। दूसरा परचेस प्लांट, प्लांट परचेस किया तो प्लांट आया, प्लांट आपका असेट्स है, लेकिन कैश भी तो गया तो कैश लेस होगा। आपने गुड्स परचेस किया कैश में तो गुड्स आया, गुड्स आया, लेकिन कैश भी तो गया तो कैश कम हो जाएगा। गुड न्यूज़, ये दोनों एसेट्स है। आपने गुड्स सोल्ड किया, आपने गुड्स सोल्ड किया कैश में तो गुड्स तो गया, गुड्स गया, गुड्स एसेट में से लेस कर देंगे, लेकिन कैश आया ना, लेकिन गुड्स कितने गया, 4000 का गुड्स गया, कैश कितना आया बेटा जी, कैश यहाँ पे 6000 आया, तो 2000 जो प्रॉफिट हुआ वो कैपिटल है, कैपिटल में ऐड हो जाएगा 2000, क्योंकि 4000 का चीज़ 6000 में बेचे तो 2000 का प्रॉफिट हो गया, वो कैपिटल में ऐड कर देना। दास को पेमेंट किया आपने, दास को, तो दास को पेमेंट किया तो कैश हमारा कम हो गया और दास हमारा लायबिलिटी था, लायबिलिटी भी कम हो जाएगा। 22 क्या था, बैनर्जी को, बैनर्जी ने पैसा दिया तो कैश बढ़ जाएगा, डेटर कम हो जाएगा। सैलरी पे किया, कैपिटल कम हो जाएगा, कैश कम हो जाएगा। रिसीव्ड इंटरेस्ट, कैश बढ़ जाएगा, कैपिटल इंक्रीज होगा, है ना, ब्याज इनकम है। और वेजेस पे किया, कैश कम हो, कैपिटल कम हो गया, समझा। इसी के बेस पे हमने इक्वेशन बनाया, फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड, हर ट्रांजेक्शन के बाद इक्वेशन टैली होना चाहिए, हर ट्रांजेक्शन के बाद इक्वेशन टैली होना चाहिए, ठीक है, समझ में आया अच्छे से।